पर क्या फैसला हाई कोर्ट सुनाता है आयूश अप्रहिए का अगली बड़ी ख़बर काम रुख कर रहे हैं हेमन सोरेन को लेकर ये बड़ी ख़बर है हेमन सोरेन पर सुप्रीम सुनवाई का दिन है हेमन सोरेन ने अपनी गिरफतारी को चुनौती दी है चुनाफ रिचार के लिए अंतरम जमानत की मांग हेमन सोरेन की है सोरेन की जमानत का एडी ने विरोध किया है पूरे साल कोई ना कोई चुनाफ होता रहता है ये एडी ने अपनी दलील में कहा है वो कह रहे हैं राज्य मशिनरी का दुरूप्यों करने का आरोप हेमन सोरेन पर है और ऐसे में उन्हें जवानत नहीं मिलनी चाहिए एडी ने विरोथ किया है ऐसे में आज सुप्रीम सुनवाई हेमन सोरेन की याचिका को लेकर जिसमें अंतरिम जवानत की मांग की गई है होना है आयूश एक तरफ मनेश सोरिया की केस पर नज़र किराहत मिलती है या नहीं दूसरी तरफ हेमन सोरेन भी है जिन्होंने गिरफतारी को चैलेंज दिया है और अंतरिम जवानत की मांग की है क्या अर्विन केजरिवाल की तरह राहत मिल जाएगी जी देखे अब जातक बात की जाए हेमन सोरेन की सुप्रीम सुनवाई जो आज होनी है और उनको राहत मिलेगी या नहीं अब इस चीज़ को जोड़कर देखा जा रहा है अर्विन केजरिवाल से कि अर्विन केजरिवाल को भी इस आधार पर बेल दी गई थी कि उनके मामले में सुनवाई में देरी हो रही है तो उनको अंतरिम जमानत दे दी जाए चुनाब प्रचार के लिए भी अब यहाँ पर हेमन सोरेन ने भी यही अधार बनाया है उन्होंने कहा है कि उनको चुनाब प्रचार के लिए अंतरिम जमानत चाहिए लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि आखिर अर्विन केजरिवाल की केस में और हेमन सोरेंट की केस में अंतर क्या है अर्विन केजरिवाल एक सिटिंग मुख्य मंत्री है तो वही दूसरी और हेमन सोरेंट ने गिरफतारी से पहले ही इस्टिपा दे दिया था वो अपनी राज्ये की सारी जिम्मेदारियों से मुक्त हो चुके थे तो वही दूसरी और अर्विन केजरिवाल पर दिल ली यानि देश की दाज़दानी जैसे राज्ये की जिम्मेदारी बनी हुई थी तो वही दूसरी और अर्वेंद केजरिवाल को अलग धाराओं में गिरफतार किया गया था अर्वेंद केजरिवाल को एक एक नौ समन भेचने के बाद जब गिरफतार किया गया उसके बाद जब थब सबूत अदालत ने मांगें तो फिलाल E.D की तरफ से बाद सुप्रीम कोर्ट में कही गई थी कि वो सबूत सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश नहीं किये जाएंगे वो जाच अधिकारी जो है वो निचली अदालत में पेश करेंगे तो वही हेमन सुरेन की खिलाब जो सबूत कोर्ट में पेश किये जा चुके है हेमन सुरेन की खिलाब ये बात कही जा चुकी है कि उन्होंने कई एकड जमीन जो है वो ली है कई तरीके से उन्होंने फेवर्स दिये हैं कई तरीके से स्टेट मशिंदी का दुरूप योग किया हैं तो यह जो दोनों मामले हैं यह अलग हैं इसलिए फैसला भी अलग हो सकता है नजरे आप बनाए रखेगा आयोश बहुत शुक्री आपका यह सभी अब्रेट्स हमारे द के बायां से